Jai Hind everyone, my name is Mithilesh Sahu and I most welcome you on our YouTube channel NCC way. मैं मिथिलेश साहू आपका अपने यूट्यूब चैनल NCC WAY में स्वागत करता हूं। अगर आप NCC A B C certificate exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। और अगर आपको जानना है कैंप संबंधित जितने भी कंपटीशन होते हैं कैंप्स में, जो एनसीसी कैंप्स ऑर्गेनाइज होता है उसमें जितने भी कंपटीशन होते हैं सबका सारा डिटेल आपको मिलेगा इस चैनल के माध्यम से। और जो C certificate holders होते हैं उनके लिए जो स्पेशल एंट्रीज निकाली जाती है उसका भी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगा। चैनल है NCC WAY. अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें। और आज मैं लेकर आया हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर पे एक नया वीडियो। तो पढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर। पहला क्वेश्चन है, पिस्तौल के प्रयोग में कौन सी प्रमुख सावधानियां बरतनी चाहिए? पॉइंट टू टू राइफल के बारे में पढ़े हो, स्टेन गन के बारे में पढ़े हैं, seven point six two M M S L R के बारे में पढ़े हैं। अब पढ़ते हैं पिस्तौल के बारे में ये क्वेश्चन है। तो पिस्तौल के प्रमुख, सॉरी, पिस्तौल के प्रयोग में कौन सी प्रमुख सावधानियां बरतनी चाहिए? तो पिस्तौल के प्रयोग में, प्रयोग के समय निम्नलिखित सावधानी बरतनी चाहिए। पिस्तौल के प्रयोग में निम्नलिखित सावधानी बरतनी चाहिए, कौन कौन सी? जब तक निरीक्षण न कर ले पिस्तौल को भरा हुआ समझें। जब तक निरीक्षण न कर ले पिस्तौल को भरा हुआ समझें। और पिस्तौल का बैरल हमेशा लक्ष्य की ओर रखें। पिस्तौल का बैरल हमेशा लक्ष्य की ओर रखें। उसके बाद तीसरा है, पिस्तौल को दिखावे या खोलने के लिए प्रयोग न करें। पिस्तौल को दिखावे या खोलने के लिए प्रयोग न करें। तो ये चीज़ें आपको समझ आ रही हैं एक एक बार पढ़ने से, तो इसको डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं है। और फिर नेक्स्ट है, पिस्तौल को बिना जांचे न तो किसी को दें और न ही किसी से लें। और ये हो गया चौथा सावधानी। और शत्रु के इतने निकट न जाए कि वह आपकी पिस्तौल छीन सके। तो ये एकदम सिंपल सी चीज़ है, आपको समझना है। तो पिस्तौल के प्रयोग में कौन-कौन सी प्रमुख सावधानियां बरतनी चाहिए बोलेंगे तो आपको ये चीज़ें याद रखना है। फिर पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रात्रि मार्च चार्ट बनाते समय कौन सी प्रमुख सावधानियां बरतनी चाहिए? तो रात्रि मार्च चार्ट बनाते समय कौन-कौन सी प्रमुख सावधानियां बरतनी चाहिए, क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है। रात्रि मार्च चार्ट बनाते समय निम्न सावधानियां बरतनी चाहिए। कौन कौन सा? तो चार्ट एक साफ कोरे कागज़ पर बनाना चाहिए। चार्ट एक साफ कोरे कागज़ पर बनाना चाहिए। इससे बनाते समय सॉफ्ट पेंसिल का प्रयोग किया जाना चाहिए। उसके बाद दूरियों को गजों अथवा मीटरों में दर्शाया जाना चाहिए। दूरियों को गजों अथवा मीटरों में दर्शाया जाना चाहिए। उसके बाद चौथा है, चिन्हों, अंकों, शब्दों आदि को मोटे अक्षरों में लिखना व बनाना चाहिए। जो चिन्ह होता है, शब्द होता है और अंक होता है, उनको मोटे अक्षरों में लिखा हुआ बनाना चाहिए, जिससे कि उनमें, उन्हें मध्यम प्रकाश में भी देखा हुआ पढ़ा जा सके। तो ये वेरी I am P point है, इसको याद रखना है आपको और ये, ये पॉइंट आपको लिखना ही है। उसके बाद पांचवा है, दिशा कोड चुंबकीय दिशाकों में दर्शाने चाहिए। दिशा कोण चुंबकीय दिशा को में दर्शाने चाहिए चाहिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्षेत्र कला में निपुणता प्राप्त करने के लिए आवश्यक गुण कौन से हैं? क्वेश्चन है, क्षेत्र कला में निपुणता प्राप्त करने के लिए आवश्यक गुण कौन से हैं? तो क्षेत्र कला में निपुणता प्राप्त करने के लिए एक सैनिक में निम्नलिखित गुणों का होना आवश्यक है। तो याद रखना, भू अध्ययन की योग्यता होनी चाहिए एक सैनिक में, और होनी चाहिए उसमें बुद्धिमत्ता, शस्त्र का ज्ञान होना चाहिए उसको, शारीरिक क्षमता होनी चाहिए उसमें, और उसके बाद होता है मानसिक योग्य होना चाहिए। तो एक क्षेत्र कला में क्षेत्र कला में निपुणता प्राप्त करने के लिए एक सैनिक में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। तो कौन कौन सा गुण? तो ये याद रखना है आपको, भू अध्ययन की योग्यता होनी चाहिए, बुद्धिमत्ता होनी चाहिए, फिर शस्त्र का ज्ञान होना चाहिए, फिर शारीरिक क्षमता भी होनी चाहिए, उसके बाद मानसिक योग्य भी होना चाहिए। उसके बाद पढ़ते हैं, एक उत्तम गांठ की क्या विशेषताएं हैं। क्वेश्चन है, एक उत्तम गांठ की क्या विशेषताएं हैं। ये सारा जो क्वेश्चन है आपके हैंडबुक से लिया गया है और ये क्वेश्चन को जो बार बार पूछा गया है वही वाला सीरीज चल रहा है। तो कल भी मैं एक वीडियो अपलोड किया था, अगर आप, आप लोगों ने कल का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ कल का वीडियो देख लें, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, और कल का वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। तो पढ़ते हैं, एक उत्तम गांठ की क्या विशेषताएं हैं। गांठ इतनी मजबूत लगानी चाहिए कि वह खिंचाव अथवा दबाव से स्वयं न खुल जाए और, और न ही अपने से खिसके। और फिर नेक्स्ट पॉइंट है, गांठ जिस उद्देश्य से लगाई जाए वह उसके अनुरूप और कारगर होनी चाहिए, और उद्देश्य अथवा कार्य पूरा हो जाने पर गांठ को खोलने में भी सरल होने चाहिए। तो ये ऐसा क्वेश्चन इसको आप एक बार पढ़ोगे तो एक बार में याद होना चाहिए। अगर आपको एक बार में याद नहीं होता तो दो बार पढ़ो, दो से तीन बार पढ़ो, लेकिन ये चीज़ें याद करना है क्योंकि ये बहुत कठिन वाला चीज़ें नहीं है, बहुत कठिन लगने वाला सवाल नहीं है। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, और थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। चैनल है NCC WAY. उसके बाद पढ़ते हैं, बारूदी सुरंग बिछाने की दो प्रमुख विधियां कौन सी हैं? Most IMP question, IMP question है ये, तो याद रखना। बारूदी सुरंगें बिछाने की दो विधियां, मुख्य विधियां कौन सी है पूछेंगे तो याद रखना। पहला होता है पट्टी विधि, जिसको स्ट्रिप मेथड बोला जाता है। इस विधि में प्रायः एक माध्यम, एक मध्य रेखा के दोनों ओर समान दूरी पर, समान दूरी पर कितना, तो एक गज पर एक माइंस बिछाई जाती है। बारूद सुरंगें बिछाने की दो विधियां हैं, कौन कौन सा, तो एक होता है पट्टी विधि और दूसरा होता है छिड़काव विधि। तो पहला को इंग्लिश में बोला जाता है स्ट्रिप मेथड और दूसरे को बोला, बोला जाता है स्क्रेटेड मेथड। और पट्टी विधि में क्या होता है, तो इस विधि में प्रायः एक मध्य रेखा के दोनों ओर समान दूरी पर, और समान दूरी कितना, एक गज पर माइंस बिछाई जाती है। और छिड़काव विधि में क्या किया जाता है, तो इस विधि में प्रायः बिना किसी नाप तोल के माइंस बेतरतीब बिछाई जाती हैं, तो याद रखना।
बारूदी सुरंग बिछाने की कौन कौन सी विधि? तो दो विधि कौन कौन सी? तो पट्टी विधि, फिर होता है छिड़काव विधि। और पट्टी विधि में क्या होता है ये याद रखना है आपको, और छिड़काव विधि में ये याद रखना है। एक से दो बार पढ़ोगे तो क्वेश्चन याद हो जाएगा। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, संचार की प्रमुख विधियाँ कौन सी हैं? संचार की प्रमुख विधियाँ कौन सी हैं? तो सेना में संचार की विभिन्न विधियाँ इस प्रकार हैं, बोलना है पहले हेडिंग देना है, उसके बाद लिखना है सांकेतिक भाषा द्वारा, उसके बाद ध्वनि माध्यम द्वारा, उसके बाद लिखित संदेश द्वारा, उसके बाद धावकों और संदेशवाहकों द्वारा, उसके बाद लाइन कम्युनिकेशन द्वारा, उसके बाद होता है रेडियो कम्युनिकेशन द्वारा। और यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ये सॉरी क्या बोलते हैं नंबरिंग करने में। तो सेना में संचार की विभिन्न विधियाँ इस प्रकार है, कौन कौन सा? तो सांकेतिक भाषा द्वारा, फिर ध्वनि माध्यम द्वारा, फिर लिखित संदेश द्वारा, धावकों और संदेशवाहकों द्वारा, और लाइन कम्युनिकेशन और रेडियो कम्युनिकेशन। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा संचार की प्रमुख विधियाँ कौन सी है बोलेंगे तो आपको ये चीज़ें लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन पढ़ते हैं नेक्स्ट, कैडेट्स को साहसिक प्रशिक्षण से लाभ, क्या लाभ प्राप्त होता है? कैडेट्स में साहसिक प्रशिक्षण से क्या लाभ प्राप्त होता है? तो उत्तर लिखना है, एनसीसी कैडेट्स को साहसिक प्रशिक्षण व क्रियाकलापों से अनेक लाभ होते हैं। इनमें से कुछ मुख्य लाभ है इस प्रकार से हैं। तो कौन कौन सा? इससे कैडेट्स का चारित्रिक विकास होता है, इससे कैडेट्स का चारित्रिक विकास होता होता है। उसके बाद दूसरा लिखना है, इससे कैडेट्स कष्टों का सामना करना सीखते हैं। वेरी आईएमपी चीज़ है, आपको याद रखना है और एग्ज़ाम में लिखना भी है। और तीसरा है, इससे कैडेट्स में धैर्य, सहिष्णुता और साहस की भावना जागृत होती है। और ये सारी चीज़ें अपने अंदर भी लेके आना है सबको, सब बीइंग आप एक एनसीसी कैडेट्स हैं और आपको जाना है टीएससी, तो टीएससी में होता है ऑब्स्टिकल ट्रेनिंग। तो ये सारा चीज़ आप सीखोगे और सीखने से पहले सारा चीज़ आपको पता होनी चाहिए, पढ़ना है आपको, आपको ए ग्रेड लाना है। अगर बी सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ गया तो आप आई होप कि आप लोग बहुत मेहनत कर रहे होंगे पढ़ने में, और करना भी है क्योंकि आपको ए ग्रेड लाना है। तो इससे कैडेट्स में चारित्रिक विकास होता है, कैडेट्स में कष्टों का सामना करना सीखते हैं और इससे कैडेट्स में धैर्य, सहिष्णुता और साहस की भावना जागृत होती है। इससे कैडेट्स में अनेक मानवीय गुणों का विकास होता है, इससे कैडेट्स के व्यक्तित्व का विकास होता है। तो ये सारा चीज़ ऐसा, ये क्वेश्चन ऐसा है, आज का क्वेश्चन इस टाइप का लाया हूँ जिसको आप एक से दो बार पढ़ोगे तो चीज़ें याद हो जाएगा और अपने से आंसर लिख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ अपने एनसीसी फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर करें, क्योंकि आपका एक शेयर, आपका एक लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और मैं डेली, ये चैनल ऐसा है आपके लिए डेली एक नया टॉपिक, एक नए क्वेश्चन आंसर के साथ वीडियो मिलता है। तो प्लीज़ वीडियो पे एक लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। पढ़ते हैं नेक्स्ट प्लीज़ लाइक वीडियो आ गया। अगर आप ncc way channel पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें। आप अगर एक्स कैडेट हैं तो भी चैनल आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो C certificate holders होते हैं उसके लिए जो स्पेशल एंट्रीज जो निकाली जाती है उसका सबसे पहले सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा आपको इस चैनल के माध्यम से। फिर पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, समय को नष्ट करने वाले मुख्य कारक कौन से हैं। मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था, आज का जो क्वेश्चन लाया हूँ आपको इसको दो से तीन बार पढ़ोगे तो लाइफ टाइम के लिए लगभग याद रखोगे। तो फिर से आ गया एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, सरल सा क्वेश्चन है, समय को नष्ट करने वाले मुख्य कारक कौन से हैं। तो समय को नष्ट करने वाले मुख्य कारक निम्नलिखित हैं। तो कौन सा पहले सबको पता है, टेलीफोन एवं मोबाइल फ़ोन। उसके बाद है अनावश्यक, ये सॉरी यहाँ पे कुछ मिस्टेक है। उसके बाद अधिक सामाजिकता, और उसके बाद टेलीविज़न एवं कंप्यूटर, ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं ये सब चीज़ों में। और योजना एवं नियंत्रण में अपने बिना योजना बनाए कार्य करते हैं तो टाइम का वेस्टेज होता है। उसके बाद अनिर्णय एवं विलंबित निर्णय, तो ये हो गया समय को नष्ट करने वाले मुख्य कारक। तो ये चीज़ आपको, अगर आप ये क्वेश्चन नहीं भी पढ़े रहोगे तो ये चीज़ें आपको लिखने आना चाहिए, क्योंकि एनसीसी का एग्ज़ाम ऐसा होता है क्योंकि उसमें ब्लैंक नहीं छोड़ना रहता। अगर आप ब्लैंक छोड़ोगे तो आपका ज़्यादा नंबर कटेगा, तो ब्लैंक नहीं छोड़ना है आपको, जो आता है अच्छे से लिखना है, अच्छे से पढ़ाई करो और जो पढ़े रहोगे तभी अच्छे से लिख पाओगे। तो प्लीज़ आप अगर एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हैं तो पढ़ो, नोट्स पढ़ो, हैंडबुक पढ़ो, वीडियो से पढ़ो, बार बार पढ़ो, एक बार में चीज़ें समझ नहीं आता तो, लेकिन पढ़ना है। फिर पढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदाएं कितने प्रकार की होती हैं। वेरी I disaster management से क्वेश्चन आ गया। तो आपदाएं कितने प्रकार की होती हैं, तो आपदाओं को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। सीधा आपको ये नहीं लिख देना वायु संबंधी, फिर लिख देना यातायात दुर्घटना, फिर आग लगाना, तो ऐसा नहीं लिखना है। आपदा कितने प्रकार की होती है ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको लिखना है सबसे पहले आपदा को निम्न प्रकार से वर्गीकृत की वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला होता है प्राकृतिक आपदाएं, जिसको नेचुरल डिजास्टर बोला जाता है इंग्लिश में, और दूसरा होता है मानव निर्मित आपदाएं, जिसको मैन मेड डिजास्टर बोला जाता है। और प्राकृतिक आपदाएं में कौन कौन सी होती है, तो वायु संबंधी होती है, फिर जल संबंधी होती है, फिर भूमि संबंधी ये आपदाएं होती हैं। उसके बाद मानव निर्मित में कौन कौन से हैं, यह मानव यह मानवीय का, कारणों से घटित होती हैं। तो कौन कौन सा, तो यातायात दुर्घटना मानव के द्वारा ही किया जाता है, आग लगाने के भी कार्य मानव ही द्वारा ही किया जाता है, और आतंकवादी गतिविधियां भी मानव के द्वारा ही किया जाता है। तो आपदाएं कितने प्रकार की होती है बोलेंगे तो आपको पहले दोनों चीज़ें लिखना है, ये दोनों पॉइंट, उसके बाद इसके अंदर में ये आता है लिखना है, फिर मानव निर्मित में ये आता है बोलना है, मतलब सिस्टमेटिक तरीके से आपको आंसर लिखने आना चाहिए। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका हेल्थ एंड हाइजीन से। आज का टॉपिक ऐसा है, सभी में से एक एक क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन निकाला हूँ, जो आपका सिलेबस होता है उसमें से एक एक क्वेश्चन निकाला हूँ। तो प्लीज़ मैं इतना मेहनत करके वीडियो लाया हूँ, आप एक लाइक ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, एक शेयर और एक लाइक आप प्लीज़ करें।
तो कैंसर या कर्क रोग के प्रमुख कारण क्या है? ये हो, ये क्वेश्चन आ गया हेल्थ एंड हाइजीन से आपको तो समझना है कैंसर कर्क रोग के प्रमुख कारण क्या है। तो कैंसर के प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। कौन कौन सा? तो तंबाकू, गुटखा, पान मसाला, सुपारी, सिगरेट तथा शराब आदि का सेवन करने से कैंसर होता है। और अत्यधिक मोटापा एवं वसायुक्त आहार खाने से भी कैंसर का खतरा है। और उसके बाद धुआं प्रदूषण एवं रासायनिक पदार्थ, ये क्या हो गया? कैंसर के प्रमुख कारण हो गए। उसके बाद पढ़ते हैं नेक्स्ट। अब आ गया देखो गन्स, गन के बारे में, राइफल्स के बारे में। सभी में से सभी जो टॉपिक है उनमें से एक एक क्वेश्चन आज मैं लेकर आया हूँ, बोला था वीडियो की स्टार्टिंग में। और मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन जिसको एक से दो बार पढ़ोगे तो या चीज़ें याद हो जाएगा। अगर आपको एक बार में चीज़ें याद नहीं होता तो वीडियो दो से तीन बार देखें या फिर अपने हैंडबुक से पढ़ें। तो पढ़ते हैं स्टेन गन कार्बाइन की मुख्य विशेषताएं कौन सी हैं। तो कार्बाइन की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित होती हैं। कौन कौन सा? तो वो कार्बाइन जिसको स्टेन गन बोलते हैं ना, याद रखना कार्बाइन और स्टेन गन एक ही है। तो इसका वजन होता है छः दशमलव पाँच पाउंड में, और अगर किलोग्राम में बोला जाए तो दो दशमलव नौ किलोग्राम। उसके बाद बैरल की व्यास होता है नौ एम एम। उसके बाद रेंज अधिकतम होता है सौ गज और रेंज ऑन ड्यूटी होता है तीस गज। उसके बाद मजल वेलोसिटी होता है बारह फुट प्रति मिनट, सॉरी बारह सौ फुट प्रति मिनट। उसके बाद होता है मैगजीन की क्षमता कितना होता है, तो इसमें होता है तीस राउंड। अब आपको दो तीन प्रकार के राइफल पढ़ोगे, होता पहला होता है पॉइंट टू टू, उसके बाद होता है seven point six two M M S L R, और फिर इंसास राइफल के बारे में पढ़ोगे, और यहाँ पढ़ लिए स्टेन गन। तो, तो ऐसा नहीं करना है कि इसमें का चीज़ उसमें ये लिख दिए, उसमें का, उसमें का बैरल का व्यास पूछा है स्टेन गन का और आप लिख दिए सेवन पॉइंट सिक्स टू का, तो ऐसा नहीं करना है, आपको कंपेयर करके पढ़ना है। बेस्ट प्रिपरेशन के लिए मैं बता रहा हूँ एक मेथड। पहले पॉइंट टू टू का एक कॉलम बनाना है, फिर seven point six two M M S L R का बनाना है, फिर, फिर नेक्स्ट इंसास का बनाना है आपको, फिर उसके बाद स्टेन गन का, फिर इसका वजन क्या होता है इसमें, इसका वजन क्या होता है, इसका वजन, ये सारा चीज़ ऐसे याद करना है। तो आपको एक से दो बार में अच्छे से याद हो जाएगा और कभी नहीं भूलोगे। इसके बाद पढ़ते हैं next question. See you soon next video. Sorry video complete हो गया। एक स्माइल के साथ प्लीज़ वीडियो अगर लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो लाइक कर लें, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।